दोस्तों, क्या आपने कभी किसी ऐसे पौधे का नाम सुना है जो कीट पर पतंगों को खाता है? तो नहीं सुना है तो आज सुन लीजिए कि ऐसा होता है। यानी कि कुछ पौधे ऐसे भी होते हैं जो कीट पतंगों को खाते हैं। तो हम इसमें जानेंगे कि कीटभक्षी पौधे यानी कि कीटों पतंगों को खाने वाले पौधे क्या होते हैं और ये कीट पतंगों को क्यों खाते हैं और इनके एग्जाम्पल कौन कौन से पौधे। तो चलिए जानते हैं, बने रहिए हमारे साथ। वैसे तो ये पौधे जो होते हैं ये भी स्वपोषी होते हैं, यानी कि प्रकाश संश्लेषण की दृष्टि से अगर हम देखें तो ये अपना भोजन बना लेते हैं, परंतु नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए ये कीटों पतंगों को खा खाते हैं। होता क्या है कि ये पौधे ऐसे स्थान पर उगते ही है जहाँ पर नाइट्रोजन की कमी होती है। अब नाइट्रोजन की कमी है तो उन्हें कुछ ना कुछ तो करना ही होगा नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए। तो ये करते क्या है कि कीटों को जो है पकड़ते हैं और कीटों को पकड़ने के लिए इनके शरीर का जो विभिन्न भाग होता है वे एक विशेष संरचना में रूपांतरित हो जाते हैं और इनमें जो है विभिन्न प्रकार के सुगंधित पदार्थों का स्रावित हो, स्रावर होता है। अब आकर्षित होकर कीट तो इनके ऊपर बैठेगा ही, और जैसे ही कीट बैठता है वैसे ही पौधों के जो है विभिन्न भागों के द्वारा कीट बेचारे को जो है दबोच लिया जाता है। अब कीट बेचारा भी जो है सोचता है कि वह किस मुसीबत में जो है फंस गया। अब कीट का जो है निकलने निकलने वाले विभिन्न प्रकार के एंजाइमों से जो है पाचन कर लिया जाता है। इस प्रकार इन पौधों में नाइट्रोजन की कमी की पूर्ति की जाती है। इस कार्य के लिए होता क्या है कि इनके जो शरीर के विभिन्न भाग होते हैं उन वे विभिन्न संरचनाओं में रूपांतरित हो जाते हैं। इसलिए इन्हें हम क्या क्या कहते हैं, विविध पोषी कहते हैं, क्योंकि इनमें पोषण की कई विधियां जो है विकसित हो जाती है। कीटभक्षी पौधों के कुछ एग्जाम्पल है जैसे कलश पादप, डायोनिया, ड्रोसेरा, ब्लैडरवर्ट, बटरवर्ट, एंड्रोवेंडा इत्यादि। अब हम सबसे पहले बात करेंगे कलश पादप के बारे में। कलश पादप जो होती है इसमें पत्ती का अग्रिम भाग एक घड़े यानी कि पीचर का आकार ग्रहण कर लेता है, जिसमें ढक्कन भी होता है। घड़े के मुख पर मकरंद ग्रंथियां मीठा रस निकालती रहती है। अब मीठा रस निकलेगा तो कीट जो है उसके अंदर जाएगा ही, और कीट जैसे ही अंदर गया उसका जो है एंजाइम जो निकलने वाली होती है ग्रंथियों से, उस एंजाइम के द्वारा जो है उनका जो है पाचन हो जाता है। और जो मुख होता है, जो पिचर का मुख होता है, वहाँ से जो है विभिन्न प्रकार का जो है फिसन फिसलनशील पदार्थ जो है स्रावित होता है, जिससे फिसन कर कीट जो जो है अंदर चला जाता है। अब उसका पाचन हो गया तो अब उस पौधे में जो है नाइट्रोजन की कमी को, कमी की जो है पूर्ति हो गई। और कलश पादप यानी कि PITCHER PLANT के उदाहरण है जैसे नेपेंथिज सरासिनिया, नेपेंथिज और सरासिनिया। जैसा कि आप देख सकते हैं ये नेपेन, ये जो है कलश पादप है नेपेंथिज जिसे हम कहते हैं, ये जो है पीचर का एक आकार ने लिया है और ऊपर जो है ढक्कन यानी कि नेट की तरह के संरचना बन गई है। अब ये कीट जैसे ही इसमें इंटर करेगा, ऊपर का ढक्कन जो है तुरंत बंद हो जाता है तथा तब तक बंद रहता है जब तक कि कीट का जो है पाचन नहीं हो जाता है। यहाँ भी आप देख सकते हैं PITCHER PLANT को। अब हम बात करेंगे डायोनिया यानी कि VENUS FLY TRAP के बारे में। VENUS FLY TRAP जो है इसमें प्रत्येक पत्ती का जो वृंत होता है वो चपटा होता है तथा प्रत्येक भाग के किनारे से निकली हुई दास सदृश रचनाएं होती है। अब कीट के पत्ती के संपर्क में आने के तुरंत बाद पत्ती के दोनों सिरे बंद हो जाते हैं, जिस और कीट का क्या हो जाता है उसमें पाचन हो जाता है। अब इसके द्वारा अब जो है इस पौधे में नाइट्रोजन की कमी की जो है पूर्ति हो जाती है। आप देख सकते हैं ये VENUS FLY TRAP का पौधा है। अब कीट बेचारा जो है मकरंद जो स्रावित हो रहा है उससे जो है आकर्षित होकर आया, इस पर बैठा। अब उसे क्या पता कि जो स्पर्शक है यानी कि टेंटिकल्स है वो इस बेचारों को जो है इसमें फंसा देंगे। अब होता क्या है कि ये स्पर्शक जो है इसके ऊपर जो है इसे पूरी तरह से जो है दबोच लेते हैं और कीट को जो है तब तक उसमें दबोचे रहते हैं जब तक कि उसका जो है पाचन नहीं हो जाता है। इस प्रकार इसमें भी नाइट्रोजन की कमी की जो है पूर्ति हो जाती है। तो ये देख सकते हैं VENUS FLY TRAP का पौधा है। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे ड्रोसेरा। ड्रोसेरा के जिसे हम सनड्यू कहते हैं। इन पौधों का आकार काफ़ी छोटा होता है जो गुणावत क्रम में व्यवस्थित होते हैं। हर पत्ती में एक पतला तथा अपेक्षाकृत लंबा वृंत होता है।
इनका अगला भाग फनक होता है, जिस पर अनेक पीन के आकार के घुंडी वाले कुछ ग्रंथिन स्पर्शक होते हैं। ये ऐसे एक चिपचिपा पदार्थ निकाल निकालता रहता है जो ओस की तरह चमकता है। अब ओस की तरह चमक रहा है तो कीट को जो है आकर्षित आकर्षित करेगा ही। अब कीट जो है उस पर आएगा, बैठेगा और जैसे ही बैठेगा वैसे ही क्या होगा, फनक से चिपक जाएगा। अब जो दूसरे भी सारे जो है तंतु है वो मुड़कर जो है कीट के ऊपर आ जाएंगे और कीट को जो है चिपका देंगे उसमें। और इस चिपचिपे पदार्थ में उपस्थित एंजाइम से कीट कीट का जो है पाचन हो जाता है और नाइट्रोजन युक्त जो पदार्थ होता है फनक के द्वारा अवशोषित हो जाता है। आप देख सकते हैं ये VENUS FLY TRAP यानी कि ड्रोसेरा का सनड्यू ड्रोसेरा का जो है पौधा है। देख सकते हैं यहाँ पर मक्खी जो है बैठा है और जैसे ही बैठेगा ये क्या होगा कि फिसलेगा यहाँ से और फिसल कर जैसे ही गिरेगा ये सब स्पर्शक जो दिख रहे हैं ये सब स्पर्शक भी जो है इसे जो है क्या करेंगे, ऐसे ऐसे जो है दबोच देंगे और ये इस पर जो है चिपक जाएगा। अब कीट बेचारा जो है सोचेगा कि वह किस मुसीबत में फंस गया तथा तब तक जो है उसे जो है ये सब दबोचे रहेंगे जब तक कि उसका पाचन न हो जाए। अब हम नेक्स्ट देखते हैं ब्लैडरवर्ट। ब्लैडरवर्ट जो है यह एक जलीय पौधा है और इसका वानस्पतिक नाम जो है यूट्रिकुलेरिया है। इस पौधे में प्राय प्राय जड़ का अभाव होता है, यानी कि ये जलीय पौधा है तो जड़ का अभाव है इसमें। इनकी जो पत्तियां होती है वो कटी फटी और संयुक्त होती है। पत्तियों के अग्रिम भाग बहुत छोटे अंडाकार अथवा नाशपाती के आकार के ब्लैडर बना लेते हैं, जो एक वृंत द्वारा पत्ती के दूसरे भाग से जुड़ा रहता है। अब ब्लैडर के कम कम चौड़े भाग पर एक पट की तरह का ढक्कन लगा रहता है और ब्लैडर के अंदर की ओर चार छो, छोटे रोम होते हैं जो जल का अवशोषण करते हैं। अब जल के कारण, जल अवशोषण के कारण क्या होता है कि अंदर का जल दबाव कम हो जाता है, जिसके कारण जल अंदर पहुंच जाता है। अब कुछ छोटे कीट बेचारे हैं जैसे साइक्लाप्स, डेफनिया और रोटी रोटीफेरा के जो होते हैं आदि जल में पाए जाते हैं। अब ब्लैडर के द्वार पर लगे जो संवेदनशील रोम होते हैं, अब उसे जो है छू, वे कीट जो है छूते हैं, छूते हैं तो क्या होता है कि पट अंदर की ओर खून जाता है और कीट बेचारे जो है पानी के साथ जो है उनके अंदर इंटर कर जाते हैं। अब जैसे ही इंटर कर जाते हैं पट जो है क्या होता है बंद हो जाता है। अब बंद हो गया तो यह कीट बेचारा जो है अंदर ही फंस जाता है।
और इन कीटों की जो है क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है। और मृत्यु हो जाती है तो पानी में जो उपस्थित जो बैक्टीरिया होते हैं उनके द्वारा इनका अपघटन हो जाता है। और जैसे ही अपघटन होता है, नाइट्रोजनी पदार्थ जो होते हैं ब्लैडर की भित्ति पर, ब्लैडर की भित्ति पर, ब्लैडर की भित्ति पर लगी कोशिकाओं द्वारा अवशोषित कर लिए जाते हैं। आप देख सकते हैं ये जो है ब्लैडर वर्ट का पौधा है, ब्लैडर वर्ट का एग्जाम्पल है जिसे हम यूट्रिकुलेरिया कहते हैं। अभी ये कीट जो है जैसे ही इस पर बैठेगा क्या होगा कि पानी भरेगा, पानी भरेगा तो ये क्या होगा, पानी के साथ जो है इसके अंदर चला जाएगा और इसका जो है पाचन हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये है यूट्रिकुलेरिया। अब हम बात करेंगे बटरवर्ट की। बटरवर्ट जो है यह भी एक छोटा सा जो है शाकी पौधा होता है, जिसमें बड़ी व मांसन अवृंत पत्तियों का चक्र होता है और पत्तियों के किनारे ऊपर की ओर थोड़ा मुड़े होते हैं। पत्ती के पृष्ठ तल पर श्लेष्म तथा पाचक ग्रंथियां होती है। जब कोई कीट पत्ती पर बैठता है तो वहीं पर जो है श्लेष्म के कारण चिपक जाता है। अब पाचक ग्रंथियों द्वारा जो है कीटों का क्या हो जाता है, पाचन हो जाता है और पत्ती की सतह द्वारा ये अवशोषित कर लिए जाते हैं। जैसे आप देख सकते हैं ये है बटरवर्थ, इसमें जो है श्लेष्म रहता है। अब इसी पर जो है कीट बेचारा बैठेगा और बैठेगा फिर चिपक जाएगा तो बहुत पछताएगा। और पछ-, पछताए होत का जब चिड़िया चुग गई खेत, तो अब इसमें जो है चिपका रहता है और उसका जो है पाचन हो जाता है और पौधे को है क्या प्राप्त हो जाता है, नाइट्रोजन प्राप्त हो जाता है। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल है एंड्रोवेंडा। यह भी जो है जड़ विहीन जंगली पौधा होता है। इसमें पत्तियां की ऊपरी सतह पर संवेदी रोम व पाचक ग्रंथियां होती है। जैसे ही कीट संवेदी रोमों को छूता है, पत्ती के दोनों ओर दो पत्ती के दोनों ओर मध्य भाग का जो मध्य भाग मध्य सिरा होता है वो मुड़कर कीट को क्या करता है, फंसा लेता है और इसका जो है पाचन हो जाता है और नाइट्रोजन को ये अवशोषित कर लेते हैं। आप देख सकते हैं ये है एंड्रोवेंडा, ये एंड्रोवेंडा है। तो इस प्रकार जो है हमने जो है जाना कि कीटभक्षी पौधे क्या होते हैं, ये कीटों को क्यों खाते हैं, क्योंकि ये ऐसे स्थान पर उगते हैं जहाँ पर नाइट्रोजन की कमी होती है। और हमने ये भी जाना कि कीटभक्षी पौधे के उदाहरण कौन-कौन से पौधे हैं। तो बने रहिए हमारे साथ नेक्स्ट वीडियो के लिए।